आज हमारे साथ जुड़ चुके हैं Gurmeet Singh ji, Ex General secretary Gurdwara Shri Guru Singh Sabha Guru Nanak Nagar, और साथ ही साथ वो ex chairman sorry and chairman Supreme Sikh Organisation से हैं, जम्मू कश्मीर से। तो हम उन्हीं से जानना चाहेंगे कि जो बंदा सिंह बहादुर पे उनके जीवन पर थोड़ा सा प्रकाश डालें, और साथ ही साथ ये भी जानना चाहूँगा कि इनको किन किस तरह की मुश्किलात आई जो कुंजवानी चौक में उनका स्टैचू अब लगने जा रहा है कुछ ही दिनों के अंदर। तो सर, सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जो उनके जीवन पर हमारे दर्शकों को थोड़ा सा उनके जीवन के बारे में उनके उन पर प्रकाश डाला जाए।
देखिए सर, बाबा बंदा सिंह जी बहादुर, जिनका जन्म तकरीबन 1670 ईस्वी में, सताईस अक्टूबर 1670 में हमारी जम्मू कश्मीर की रियासत के इलाके रजौरी में हुआ। वो जम्मू की महान शख्सियत हैं और ये पहले बादशाह हैं जो जम्मू में जिनका जन्म होता है और बचपन में इन्होंने एक हिरनी का शिकार किया और उसके पेट में तड़फते हुए जो बच्चे थे, क्योंकि वो गर्भवती थी, उसको देख के इन्होंने वैराग धारण कर लिया और ये माधोदास वैरागी के नाम से प्रसिद्ध हुए और यहाँ से ये यात्रा करते हुए नांदेड़ पहुँचे और नांदेड़ में 1708 ईस्वी को इनका मिलाप दसवें पातशाह साहिब श्री गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज के साथ होता है। और जब गुरु गोबिंद सिंह जी के साथ इनकी वार्तालाप होती है तो ये उस वक्त गुरु पातशाह के चरणों में गिर जाते हैं, बैठते हैं, माथा टेकते हैं और कहते हैं, सतगुरु पातशाह मैं आपका बंदा हूँ। वहाँ पे गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज से ये गुरबाणी की शिक्षा लेके खंडे बाटे की पोहल लेकर अमृतधारी होकर इनका नाम बाबा बंदा सिंह बहादुर रखा जाता है, बंदा सिंह रखा जाता है। बहादुर इनको खिताब दिया गया और बाबा इनको सत्कार से कहा जाता है। वहाँ से गुरु साहब ने इनको शिक्षा दे के धर्म की, खंडे बाटे की पोहल दे के गुरमत की गुड़ती देकर पांच तीर, एक निशान साहब, नगारा, पांच सिंह और हुक्मनामा जो पंजाब की संगत के लिए था वो दे के इनको पंजाब के तरफ भेजा जाता है। और बाबा बंदा सिंह जी बहादुर रास्ते में जहाँ जहाँ भी जाते हैं गुरु पातशाह के हुक्मनामे सिख संगतों को बताते जाते हैं। सिख संगत फौज जो है इनके साथ जुड़ती जाती है। और फिर बाबा बंदा सिंह जी बहादुर समाना, संडोरा, हरियाणा, झील ये इलाके फतेह करते हुए ये सरहंद की तरफ बढ़ते हैं और वहाँ पे इनका आगे टाकरा जो है वो सरहंद के वजीर सूबा वज़ीर खान के साथ होता है, जिसने गुरु पातशाह के माता जी को और छोटे साहिबजादों को जिंदा नीहों में चिनवाकर शहीद किया था। वहाँ पे ज़बरदस्त मुकाबला होता है, लड़ाई होती है।
और जो वहाँ का सूबेदार था वजीर खान, वो बाबा बंदा सिंह जी बहादुर के हाथों मारा जाता है। सरहंद की ईंट से ईंट खड़का देते हैं और सारी सरहंद जो गुरु मारी सरहंद थी उसको उजाड़ दिया जाता है और वहाँ पे खालसाई परचम जो है वो जलाया जाता है। मगर उसके बावजूद जो गुरु साहब ने बाबा बंदा सिंह जी बहादुर को एक शिक्षा दी थी, सारी सरहंद को उजाड़ा जाता है, मगर वहाँ पे बना हुआ कोई भी धार्मिक स्थान, चाहे वो किसी किसी हिंदू वीर का था, चाहे मुसलमान वीर का था, उसके साथ छेड़छाड़ नहीं की जाती, उसका मान सम्मान किया जाता है। और वहीं पे बाबा बंदा सिंह जी बहादुर ने गुरु नानक गुरु गोबिंद सिंह पातशाह के नाम का सिक्का चलाया, वहाँ पे नानक शाही सम्मत जारी किया। और फिर गुरदास नगल की गढ़ी में, मैं आपको संक्षेप में बता रहा हूँ उनका जीवन, जब ये पकड़े जाते हैं बाबा बंदा सिंह जी बहादुर अपने साथियों के साथ सात महीने के घेरे के बाद, तो आज भी दिल्ली स्टेशन के सामने जहाँ पे रोज़ाना 700 सिखों को शहीद किया गया, पर एक भी सिख ने अपना धर्म परिवर्तन नहीं किया। और आखिर में 8 जून 1716 ईस्वी को बाबा बंदा सिंह जी बहादुर को इनकी आंखों के सामने इनका छोटा बेटा आठ साल का अजय सिंह, जालमों ने एक छुरे से उसका सीना चीर के उसका तड़पता हुआ कलेजा जो था, दिल जो था, वो बाबा बंदा सिंह जी बहादुर के मुंह में डाल दिया। देखो इतिहास में तब्दीली कैसे आई कि वो बाबा बंदा सिंह जी बहादुर जिनका जन्म जम्मू में हुआ और जिन्होंने हिरनी का शिकार किया, वो गर्भवती थी और उसके पेट में तड़फते बच्चे देख के उनका मन बदल गया और वो बैरागी हो गए। पर जब एक सच्चे गुरु की शरण में आए, गुरु गोबिंद सिंह जी से शिक्षा प्राप्त की, खंडे बाटे की पोहल ली, शस्त्र विद्या ली, तो गुरबाणी ने ऐसा जीवन बदला कि आज अपने ही बेटे का कलेजा अपने मुंह में डाल के ये अडोल बैठे हैं। और जालमों ने उस बच्चे का कलेजा ही नहीं डाला, बल्कि उसके छोटे छोटे टुकड़े करके हार बनाकर बाबा बंदा सिंह जी बहादुर के गले में डाला और उसका कटा हुआ सिर बाबा बंदा सिंह जी बहादुर की गोद में रख दिया। उस वक्त बाबा बंदा सिंह बहादुर जो थे वो आंखें बंद करके बैठे थे। तो कोल जो खड़े थे अहलकार, वो पूछता है नजीबुद्दौला, बाबा बंदा सिंह बहादुर, आज आपके बेटे का कटा हुआ सिर आपकी गोद में है और आप अपनी आंखें नहीं खोल रहे, क्या बात है, आपको अपने बेटे का कटा हुआ सिर जो है वो देखना मंजूर नहीं? तो बाबा बंदा सिंह जी बहादुर कितने बड़े योद्धे थे, देखो उनका जवाब क्या था। कह, आगे कहने लगे, जवाब देने लगे, कहने लगे नहीं नजीबुद्दौला ऐसी बात नहीं।
मैं आंखें बंद करके अपने गुरु के आगे अरदास कर रहा था कि जब मेरे गुरु ने मुझे खंडे बाटे की पोहल दी थी, मैंने अमृत छका था, तो मेरे गुरु ने अपने चार बच्चों के सिर मेरी गोदी में डाले थे। आज मैं खुश नसीब हूँ कि अपने बेटे का सिर अपनी गोद में लेके अपने गुरु की गोद में जा रहा हूँ। और बाबा बंदा सिंह जी बहादुर की आंखें निकाली गई, गर्म जम्बूरों से मांस नोचा गया, उनके हाथ पैर काट के आखिर में उनका सिर धड़ से अलग करके उनको इस तरीके से शहीद किया गया, परंतु उन्होंने ईन नहीं मानी दुश्मन के आगे। वो बाबा बंदा सिंह बहादुर जिन के जैसा ग्रेट वॉरियर दुनिया में कोई नहीं। दुनिया के बड़े बड़े इतिहासकार लिखते हैं कि गुरु गोबिंद सिंह जी से मिलने के बाद थोड़ा सा जो समा उनका था, उसमें जो उन्होंने खालसा राज स्थापित किया, गुरु नानक गुरु गोबिंद सिंह पातशाह के नाम का सिक्का चलाया। समाजवाद की आज गल होती है, सबसे बड़ी उदाहरण बाबा बंदा सिंह जी बहादुर के उस राज के समय की दी जाती है समाजवाद की, जहाँ सब समान थे, बराबर थे। वो महान योद्धा बाबा बंदा सिंह बहादुर हमारी स्टेट के थे, हमारी रियासत के थे। ये दुनिया में एक बहुत बड़ी हमारी रियासत का जो नाम है, बाबा बंदा सिंह जी बहादुर की जब बात आती है तो हमारी रियासत की बात भी उसके साथ आती है। और जहाँ पर उनके स्टैचू की बात थी जम्मू के कुंजवानी चौक में, ये काफ़ी लंबे समय से जो जदोजहद जो है वो चल रही थी कि बाबा बंदा सिंह जी बहादुर का स्टैचू कुंजवानी चौक में लगाया जावे, लगाया जाए, क्योंकि वो जम्मू के हैं और उनके नाम के ऊपर कुंजवानी चौक का नाम रखा जाए। और बहुत सारी एजिटेशन भी हुई, बहुत सारे डेपुटेशन सरकार से मिले। उमर अब्दुल्ला साहब ने भी उस वक्त कमिटमेंट किया था, पर वो कर नहीं, करवा नहीं सके, पता नहीं क्या मजबूरियां थी। लेकिन आज मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को, जम्मू को और सरकार को, जिनकी बदौलत यहाँ पे हमारे कारपोरेटर सरदार इंदर सिंह जी, एमएलए और सभी ने एफर्ट्स किया और म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने इसको अप्रूवल दे दी है कुंजवानी चौक में बाबा बंदा सिंह जी बहादुर का स्टैचू लगाने का। और मैं सारे समाज की तरफ से, सिख समाज की बिरादरी भाईचारे की तरफ से म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को इस चीज़ की मुबारकबाद दे देता हूँ। और जिन जिन लोगों का इसमें एफर्ट था, मैं उन सभी ऑर्गेनाइजेशन का भी धन्यवाद करता हूँ। हमारे बहुत सारे हिंदू समाज के वीर लोग जो हमारे भाई हैं, उन्होंने भी इस पे बड़ी खुशी जाहिर की है कि वहाँ पे बाबा बंदा सिंह जी बहादुर का स्टैचू लगना चाहिए, उन चौक का नाम बाबा बंदा सिंह जी बहादुर के नाम पे होना चाहिए। मैं उनका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और गवर्नमेंट से अपील करता हूँ कि अब इस मसले को ज़्यादा लटकाया ना जाए, बल्कि जल्दी से जल्दी जो है वहाँ पे स्टैचू लगा के उस चौक का नाम बाबा बंदा सिंह जी बहादुर के नाम पे रखा जाए।